स्वागत है आपका सिरी चानल श्रिमिया आज आप महुँच चुके है गंच के रादा पिष्ण मंदिर जहांपर गनेश उत्सभ नौ दिन तक मनाया जागा है तो चलिए आपको मंदर के दर्शिन तकाते हैं गनेश उत्सभ भादरपत महीने की शुकल पक्ष की चतूर्थी तिति से शुरू होता है जिसका समापन अनंध चतूर्थी के दिन बपा की विदाई के साथ होता है मानता है कि भगवान की विदी विदान के साथ पूजा करने से सारे कश्ट दूर होते है और घर में सुक्षांती बनी रहती है साथी कारोबार में उन्नती होती है आपको बता दे कि जारतर लोग गनेश उत्सभ को बपा की मूर्ती घर लाते है जिसकी दस तिन तक विदी पूरवक पूजा अर्चना करते है आईए अब जानते हैं गनेश उत्सफ क्यों मनाया जाता है और राधा कृष्ण मंदिर में किस तरह मनाया जा रहा है गनेश उत्सफ बात करेंगे यहां के पंडित सुशील चंच शर्मा जी से आप उन्में थोड़ा गनेश चतुर्ती के महत्व बताएंगे क्यों मनाया जाता है इसमें गनेश चतुर्ती से ले करके और 14 तक गनेश जी की उपासना करें तो उसमें आमको कापी सा फल मिलता है जिसकी जो कामनाय होती भगवान गनेश जी पूरा करते हैं और कोई घर में बिगन बाद आया है उसको भी दून खरते हैं और इसलिए गनेश का उच्छाव दस गिन तक मनाया जाता है पहले यह तो उदर मुंबाई उगेरा में था लेकिन अभी प्रचलन पूरे उत्तर भारत में प्रचलित हो गया है दस रसालों से यही है गनेश का प्रचलन अगशन करता है राधा किशन मंदर में यह आयोजन पिछले कई वर्षो दे आयोजित किया जा रहा है आईए बात करते हैं गनेश उच्छव के आयोजन करताओं से मेरा नाम दीपक लालसूर है, मैं परधानू गनपती सेवा मंगल गनजबिजार शिम्ला करूँ अच्छा तो आप ये महुतसब जो है, आप कितने सालों से कराने से? महुतसब हम 2010 में शुरू किया था, तब हमने शिम्ला में पहली वार किया था और अब ये हमारा तेर मार संस्करन है, और हम इसको बड़ी दूम धाम से करते हैं, और लोगों का बड़ा सेहोग मिलता है